नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका next9political byte में और मैं हूं आपके साथ राकेश कुमार। गोंडा जिले के कैसरगंज के बहुचर्चित सांसद brijbhushan sharan singh अपने बयानों को लेकर लगातार सुर्खियों में बने हैं। शुक्रवार को करनैलगंज विधानसभा क्षेत्र के भाजपा के सम्मेलन में पहुंचे प्रदेश के ऊर्जा एवं नगर विकास मंत्री अरविंद कुमार शर्मा को खुले मंच से यशस्वी मुख्यमंत्री संबोधित कर सबको चौंका दिया। जिस वक्त सांसद मंत्री की तारीफ में कसीदे पढ़ रहे थे, ए के शर्मा मंच पर ही मौजूद रहकर मुस्कुरा रहे थे। इससे पूर्व अपने संबोधन में ऊर्जा मंत्री ने सांसद brijbhushan sharan singh का गुणगान करते हुए उनके व्यक्तित्व से बहुत कुछ सीखने की बात कही। शुक्रवार को करनैलगंज में भाजपा प्रत्याशी करण भूषण सिंह के लिए चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए ए के शर्मा ने कहा कि आपके जिले के ही नहीं, आपके मंडल के ही नहीं, सिर्फ पूर्वांचल के ही नहीं बल्कि पूरे उत्तर प्रदेश की राजनीति में बहुत बड़ा स्थान रखने वाले इस क्षेत्र के सांसद brijbhushan sharan singh का चार दशक से राजनीति में वर्चस्व कायम है। जिस तरह नरेंद्र मोदी पूरे देश को अपना परिवार मानते हैं, उसी तरह नेताजी इस क्षेत्र को अपना परिवार मानते हैं। उन्हें वोट मांगने की जरूरत नहीं है, उनको किसी से कहने की आवश्यकता नहीं है। सभी लोग स्वयं करण भूषण को जिताने के लिए ललायित हैं। जैसा बताया गया है कि चार लाख तो पक्का है, पाँच लाख के अंतर से इस लोकसभा क्षेत्र को जीता जाएगा। शर्मा के संबोधन के बाद माइक पकड़ते ही brijbhushan ने कहा कि करण भूषण को आशीर्वाद देने आए उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री ए के शर्मा का स्वागत व अभिनंदन करते हैं। उन्होंने कहा कि यह जिंदगी एक रेल की पटरी की तरह नहीं है, जिंदगी नदी की धारा की तरह है। रेल, रेल की पटरी एक निश्चित स्थान पर रहती है, लेकिन नदी अपनी धारा बदलना जानती है। इस अवसर पर विधायक अजय सिंह, बवन सिंह, जीपंग घनश्याम सिंह लोग इत्यादि मौजूद रहे। दर्शकों को कैसी लगी तमाम जानकारी आप हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइएगा। News room political byte news की रिपोर्ट।